हेलो गाइज घ्यान पोटल अगेन बैक विद अवर डेली series of coding और आज हम बात करें तो यार एक हम news concept को करने वाले हैं जैसे हैं बहुत सारे लोग coding questions, coding interviews में अच्छा perform करना चाहते हैं बट वो कैसे perform कर सकते हैं उसके लिए हमने यार यह series निगा लिए है जिसमें हम TLE Eliminator questions को लेंगे जिसमें हमारी time limit exceed सब्सक्राइब कर लिए और यह कोश्चन हमें इंटर्वी राउंड में एक बेसिक कॉंसेप्ट को बिल्ड करने में हमें हेल्प करेंगे तो यार जो हमने कोश्चन उठाया है वह उठाया हमने कोड़ फोर्स का 800 सेरीज का जो है हमारी हलमस बॉक्स आप जाके सर्च भी कर सकते हैं हम बेसिक से लेके हार्ड लेवल तक जाएंगे और जिससे आपको कॉश्चन कैसे आपको डिबग करने सौल करने भू भी आपको पता लगते रहेगा तो यार कहीं मत जाईए और जल्दी से चैनल को सब्सक कुछ होगा यार एंड वो स्टोर कर रहा है उन्हें अंट बॉक्स में एड़ इच फैस ए एड रिटरन अनिट ही वांस तो सॉट बैं इन नॉन डेसिंग और और वो चाहता है कि वह उन्हें नॉन डीक्रीजिंग और में सौट रहें नॉन डीक्रीजिंग आडर मतलब इन् पूस्ट के मतलब हो लेस दन के वाले को ही सोट कर पा रहा है तो हमारा कोशन यह है कि फाइंड करो कि वो पॉसिबल सॉट बॉक्से उजिंग एन एरे जिसमें मतलब हमारा आई टू जे एंड इस वे है और चेंजिस हमारे इस तरीके से यह हो रहे हैं एंड फर्स्ट लाइन इस दिस एंड नंबर अफ टेस्टेड आज दीज ठीक है तो यह इस तरीके कोशन बहुत आता है और जैसे इसमें लिखवाए कि अगर प्रिंट यैस करो अगर वो सॉट्ट हो जाते हैं और प्रिंट नो करो अगर वो सॉट्ट नहीं हो पाते हैं और यह हमें जो कहा है क्या दे रखा है इन्पुट दे रखा है ऐसे कि यार हमारे फाइफ टेस्ट केसिस हैं थ्री हमारा क्या है थ्री हमारा बेसिकली यार यह थ्री हमारा एन है और मतलब हैरे का साइज और के हमारा कि एटमूस्ट हम कितने को सॉट कर सकते हैं कि इसने number of digits को सॉट कर सकते हैं और यह हमारा है इसमें क्या कर रखा है इन फिर्स टू केसे बॉक्स आर अल्रेदी सौ्ट इन ओन डिक्रीजिंग ओडर थर्ड केस में हमें रिवर्स हमने उगुलिक लिए पट फूर्थ केस में वी कैन नॉट रिवर्स वी रिवर्स टू बॉक्स एं लास्ट बॉक्स इन फिफ्ट केस इंपॉसिबल तो यार अगर हम कोश्चन देखें है कोश्चन तो अच्छा है अब माइन में आपके क्या एगा कि आखिर हम इसे सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो इसको सॉल्फ करने के लिए सबसे पहले हम कुछ ट हम 123 तो सबसे पहले है जब भी आप ऐसे कुश्चन करते हो तो टी यह वाली चीज को अगर आपको ब्रेक करना है तो आप वर्स केस सिनेरियो समझें तो हम क्या कह सकते हैं वर्स केस सिनेरियो हो सकता है जैसे मैं ले लेता हूँ एक एन है हमारा 4 अब एन 4 पे अगर मैं क्या कई से सिनेरियो में एट मुस्ट की वैल्यू अगर मैं क्या लिडेकाände तो मैक्सिमुम से तो हमें मैं भीता है डिकत मैं हम रिवर्स कर सकते हूं आगे तेन नहीं की स्निवस्थे लिए लिए अगर moi क्ति है कि four भी हमारा क्या है just in a non decreasing कि हमें increasing में रहना है तो worst case complexity कि समय वर्सकेस कॉंप्लेकसिटी हाई है हमारी अगर non decreasing होगा ठीक है तो at least इसको करने के लिए हमें अगर n4 है तो हमें three times करना ही पड़ेगा तो वर्स केस्ट कोमलेक्शिटि यहाएगी राइट प्रसकेस कॉमलेक्सिट है कि दो अगर हमारा के वन है कि ड Sachen state nós supposed कर पहेंगे enjoy को no it's not possible क्रोभिकि अडमोस्त कर सकता है less than dot kete कर सकते तो अगर हम एक भीです., को शौट का में कुछ कर सकते नहीं distint है जो सब्सक्राइब भी तो कि सब्सक्राइब तो अगर ब्रस्क्राइब ब्लिटर देन पुर्द सब्सक्राइब जाती है तो हम स्ब्सक्राइब मतलब उसमें हर एक का अंसर यहीं होना है और अगर k value 1 है तो उसमें नो ही होना अब बस हमें यार यही चीज़ चेक करनी है ठीक है लेकिन बस उसमें भी एक चीज़ है कि अगर k value 1 है तो हमारा array sort ही होना चाहिए बैचांस अब है कोई एक ऐसा case हो जिसमें array already sorted है तो वो भी की चीज़ हमें चेक करनी पड़ेगी in case of one ठीक है तो यह बहुत सिंपल कोड है चलिए जल्दी से यार अपना कोड़ एडिटर खोल लेते हैं और कोड़ एडिटर सबको बता है हमारा कोड़ एडिटर क्या होगा हमारा कोड़ एडिटर यार है वी ऐसे कोड़ तो इसमें मैं क्या डालेता हूं है यार अपने क्लास बनानी है तो मैं जल्दी से अपनी लास बना लेता हूं विट्स दॉट्स सब्सक्राइब करने वाले हैं कोई भी एक लेंगमेंगी चूज कर लीजाए अगरा अब तक नहीं समझी है कि लेंगविच कैसे हैं मैं यह चल्दी सब्सक्राइब थाव और आपने जो है देखना स्टाट करते हुआ है t equals to test case then, एक वाइल लूट लगाया जिसमें मैंने t greater than 0 and that our t minus minus next is our n and k and हमने cn end करा cn k और इन दोनों को लेने के बाद हमने क्या बनाया हमने एक बनाया अपना वेक्टर चल दी से वेक्टर हम बनाएंगे of int a equals to n size n size का वेक्टर बनाने के बाद हमने एक for loop चलाया int i equals to 0 i n and i plus plus and there is cn और यह हमने जो है एक array बना लिया हमारा अब array बनाने के बाद हमारा काम क्या बसकता है array बना लिया सब बना लिया हम क्या कर सकते हैं बस simply हम check करवाएंगे तो check के लिए array पास कर दिया अगर यह हमारा true देता है तो हम क्या करेंगे हम cout करेंगे yes and if it is not then cout no अगर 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 ठीक हमेशा बैस्ट अप्रोच है कि हम फंक्शन बने कि मैंने बुलियन फंक्शन बना लिया है अब मैं बुलियन एक वैक्टर बना लेता हूं इसमें int k और इसके अंदर मैं क्या ले ले तो मैं इसका size a.size after that simple अगर हमारा k is equals to one then in that case हम बना है नहीं तो हमें हमारे simple है कि हमें true तो भेजी देना है अब k अगर one हुआ तो हमें क्या करना है k अगर one होता है तो हम कहेंगे कि भई हमें एक वैक्टर ओफ int copy बना लेना है एक equal और उसे मुझे sort कर लेना है copy dot begin copy dot enter and then हमने फिर क्या जलाया हमने अपना लूप आपको समझ में आया होगा जल्दी से जल्दी से हमने अब run कर दिया and run करके मैं क्या कहता हूँ यह आहां से हम इसका जल्दी से इंटूटे रहते हैं तो five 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 three two one two three three that is our yes next is three and one and three and one में हमने क्या हो कि nine nine that is also yes क्योंकि वह हमारा अल्दी सॉल्द है next is our four and four four and four में हमने यह six four three two six four three two that is also yes then our four and three this में हमने यह ten three eight nine zero and thirteen that is also yes and then हमने if we are two and one this में हमने three and one that is no so guys हमारा कोड बिल्कुल सही वर्क कर रहा है आप से कोड़ फोर्स पे भी सम्मिट करके देख सते हैं and यह आपको ट्री नहीं देगा I hope आपको पसंद आई हो और ऐसी ही मोर वीडियो के दिस हमारे साथ जल्दी से जुड़ते रही है और old forces के problems आपके सामने सौर्फ हो रही है I hope आपको अच्छे लग रहो बाई बाई ज्यान पोड़न करो अपको पॉर्स कर के दो फाम झरो आ कर दूरा माओ को एपका फैसि weiter कर दो आतो बाई ऑग कर दो आपको आतो